हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सभी लोग। तो हम देख रहे थे medicinal chemistry first B pharmacy fourth semester, और आज जो है हम अपनी यूनिट थर्ड स्टार्ट करने वाले हैं। और इसकी बात करें तो ये हमारा जो है नेक्स्ट पार्ट है हमारे यूनिट सेकंड का, यानी कि आप ऐसे समझो कि हमने यूनिट सेकंड में क्या स्टडी किया था, drug acting on autonomic nervous system. अब जो हमारा ये ए एन एस था ये हमारा फर्दर दो पार्ट्स में डिवाइड था। पहला हमारा था सिंपैथेटिक और दूसरा हमारा था पैरासिम्पैथेटिक। तो जो सिंपैथेटिक वाला सीन था ये सारा सीन हम जो है अपनी यूनिट सेकंड में ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं, कौन से ड्रग हमारे यहाँ एक्ट होते हैं इन सब के बारे में हम ऑलरेडी पढ़ चुके हैं। अब जो हमारा इसमें दूसरा टर्म आएगा यानी कि पैरासिम्पैथेटिक वाला, तो इस टर्म को हम जो अपनी यूनिट थर्ड में पढ़ेंगे और इसके अंदर हम पढ़ेंगे कि कौन कौन से हमारे ड्रग्स हैं जो हमारे पैरासिम्पैथेटिक में काम आते हैं और क्या क्या मतलब यूज़ है, कौन से इनके ब्लॉकर हैं, सारी चीज़ें हम इसमें पढ़ने वाले हैं। अब आप लोगों से एक ये रिक्वेस्ट ये है सिंपल सी कि अगर आपने यूनिट सेकंड नहीं देखी हो तो पहले जाके आप उसकी को देखें, क्योंकि ये हमारे कंटिन्यूस पार्ट है तो वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और अगर आप डायरेक्टली देखना चाहते हैं तो पहला लेक्चर जो हमारा था यूनिट सेकंड का वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि उसमें हमने बेसिक जाना था कि नर्वस सिस्टम क्या होते हैं, ऑटोनॉमिक क्या होते हैं, उसके बाद हमारे न्यूरोट्रांसमीटर क्या होते हैं, न्यूरॉन क्या होते हैं। तो ये सारी चीज़ें आपके लिए जानना बहुत बहुत ज़रूरी है, क्योंकि ये हमारा एकदम मतलब कनेक्टेड टर्म्स है। आपको अगर वो पता होंगे कि ये चीज़ क्या है, ऑटोनॉमिक क्या है, तभी तो आपको ये पता होगा कि इन पर ड्रग काम क्या करेगा। अगर आपको इनके बारे में नहीं पता तो ड्रग के बारे में मतलब ड्रग कैसे काम करेगा, इसमें मतलब बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होगी आपको। तो पहली वीडियो आपको यहाँ शो हो रही होगी, तो उस वीडियो को जाके इस वाली को आप जाके जरूर जरूर देखना अगर आपने नहीं देखी हो। और इसकी जो लिंक होगी वो मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, वहां से आके इजीली देख सकते हैं। और आप मेरा तो मानना ये अगर आपने यूनिट सेकंड नहीं देखी हो तो उसको आप जाके पहले कंप्लीटली देख लें, तब आपको ये सारी चीज़ें आगे की समझ आएंगी। चलिए तो अब हम जो अपनी यूनिट थर्ड यहाँ पर स्टार्ट करते हैं। तो बात करें यूनिट थर्ड में, तो यहाँ पर हम टोटल वो पढ़ने वाले हैं कि कौन कौन से हमारे ड्रग्स हैं जो हमारे पैरासिम्पैथेटिक नर्वस सिस्टम में काम आते हैं। तो अगर हम एक झलक इसकी डाली लेते हैं क्या होता है, तो अगर हम ऑटोनॉमिक की बात करें तो इसमें हमारे सिस्टम में क्या होता है, हमारी बॉडी जितने भी इनवॉलंटरी रिस्पॉन्स होते हैं उनको कंट्रोल करती है, यानी कि वो रिस्पॉन्स जो हमारी खुद के कंट्रोल में नहीं होते। जैसे हम बात करें सांस लेना हो गया, डाइजेशन हो गया, दिल धड़क रहा है वो चीज़ हो गई, तो ये सारे इनवॉलंटरी रिस्पॉन्स होते हैं, यानी कि जो हम खुद से कंट्रोल नहीं कर सकते। हमारी मर्जी तो है नहीं कि भाई हम अच्छा नहीं लग रहा हम आज सांस नहीं ले रहे कल लेते हैं, या डाइजेशन हो गया, ये सारे हमारे कंट्रोल से बाहर होते हैं। अब यही हमारा फर्दर सिंपैथेटिक नर्व और पैरासिम्पैथेटिक में कनेक्टेड था। सिंपैथेटिक हम पढ़ चुके हैं, पैरासिम्पैथेटिक मतलब अब यहाँ पर यह आता है कि सिंपैथेटिक में जो हमारी बॉडी अब नॉर्मल कंडीशन में पहुंचती है उसको हम थोड़ा अपनी कंट्रोल लेके आते हैं, मेंटेन करते हैं, तो वो हमारा पैरासिम्पैथेटिक में आता है। अभी आपको ये थोड़ा लिटिल बिट कंफ्यूजन लग रहा होगा अगर आपको नर्वस सिस्टम वाला नहीं पता है तो, इसीलिए बोल रहा हूँ कि नर्वस सिस्टम को जाके आप जरूर जरूर देख लेना, ठीक है। अब हम एक टर्म सिंपल समझते हैं, उसके बाद हम यहाँ से टॉपिक से स्टार्ट करेंगे। पहला हमारा यहाँ आता है न्यूरोट्रांसमीटर। तो न्यूरोट्रांसमीटर क्या होते हैं, तो हम एक बात जानते हैं कि हमारी बॉडी में अगर कोई भी चीज़ मूव, मतलब जो हमारी बॉडी में इंफॉर्मेशन चलती है वो हमारी कुछ इस तरह चलती है कि हमारे न्यूरॉन्स होते हैं वो आपस में कनेक्टेड होते हैं, कुछ इस तरह इतने डिफरेंस पे हमारे एक दूसरे से बहुत सारे न्यूरॉन जुड़े होते हैं। तो जो जहां से मान लो अगर इधर से हम मूव कर रहे हैं तो ये वाला हो जाएगा हमारा उस टाइम पे प्री वाला, प्री न्यूरॉन, और इधर मूव कर रहा है तो ये हमारा हो जाता है पोस्ट न्यूरॉन। अब इसके अंदर होता क्या है कि इसके अंदर हमारे केमिकल प्रेजेंट होता है न्यूरोट्रांसमीटर।
तो वही हमारा क्या करता है, यहाँ से मूव करेगा, इधर से जाते जाते वो इस नर्व टर्मिनल से निकल के और इस वाले पे पहुंच जाएगा और फिर आगे मूव करेगा और इस वाले से निकल के फिर आगे चला जाएगा। तो वो हमारा जो न्यूरोट्रांसमीटर है उसका अगर हम मतलब समझे तो न्यूरो से हमारा हो गया न्यूरॉन और ट्रांसमीटर से हमारा हो गया ट्रांसफर द इन्फॉर्मेशन, यानी कि वही हमारा एक्चुअल में केमिकल मैसेंजर है जो हमारी बॉडी में मैसेज को ट्रांसफर करता है। अब मैसेज जैसे आप सिंपल समझे, कोई आपकी फाइट और फ्लाइट वाली कंडीशन आ गई या आपका कोई भी प्रॉब्लम है, कुछ भी है एक्स वाई जेड, वो सारी इन्फॉर्मेशन हमारे न्यूरोट्रांसमीटर द्वारा हमारे ब्रेन तक पहुंचती है। ब्रेन उसको एनालाइज करेगा, फिर उसको वापस भेजेगा कि अब आप इसका रिप्लाई में ये करो। तो ये सारी चीज़ें ऐसी चलती हैं। अब निकलता कैसे, तो आप इसको ऐसे समझो एक सिंपल टर्म में, ये हमारा पूरा का पूरा टर्मिनल है, नर्व टर्मिनल एंड का, और ये हमारे वेसिकल्स होते हैं। तो इसके अंदर हमारा जो न्यूरोट्रांसमीटर है वो इसके अंदर भरा होता है। फिर यहाँ से ये निकलेगा इधर और इधर जाके हमारे जो रिसेप्टर हैं इन पे जाके बाइंड करेगा और तब जाके जो है अपना असर दिखाता है। और यही हमारी चीज़ यहाँ पर सिंपल पूरा का पूरा फंडा हमारा काम करता है। तो ये पहला वाला हमारा प्री हो जाता है और बाद वाला हमारा पोस्ट हो जाता है, और जो बीच का होता है ये हमारा साइनेप्टिक क्लेफ्ट कहलाता है। और कभी कभी ये जो पूरी चीज़ है ना, ये दोनों अगर हम इस पूरे को मिलाते हैं ये हमारा गैंग्लियन कहलाता है, ठीक है, गैंग्लियन। ये वर्ड आपको कुछ टर्म बेसिक याद रखने हैं जिससे आपको ये सारी चीज़ें समझ आएंगी। अब हमने दो चीज़ यहाँ देखी, एक हमारा था सिंपैथेटिक, एक हमारा था पैरासिम्पैथेटिक। तो जो सिंपैथेटिक वाला था वो हमारा जो न्यूरोट्रांसमीटर रिलीज करता है, क्योंकि सभी न्यूरॉन अपने अलग अलग न्यूरोट्रांसमीटर रिलीज करते हैं, उसी के हिसाब से हमारी बॉडी में फंक्शन होता है। अब जो सिंपैथेटिक वाला करता है ये हमारा करता है एड्रीनलिन को, और इसीलिए जो इसका पूरा का पूरा सिस्टम था वो हमारा कहलाता था एड्रीनर्जिक न्यूरोट्रांसमीटर, या फिर हम बोल सकते हैं एड्रीनर्जिक सिस्टम। और ये हमारी बॉडी में काम करता है फ्लाइट ऑफ, यानी कोई इमरजेंसी कंडीशन होती है तब काम करता है, ठीक है। तो इसको हम ऑलरेडी पढ़ चुके हैं यूनिट सेकंड में। अब बात करते हैं पैरासिम्पैथेटिक की, तो ये हमारी बॉडी में तब रिलीज होता है जब हमारी बॉडी से हमें नॉर्मल कंडीशन में लेके आना हो, और जो न्यूरोट्रांसमीटर हमारा रिलीज होता है वो हमारा मोस्टली होता है एसिटाइलकोलिन, और इसीलिए जो इसके पूरे फंक्शन को हम बोलते हैं वो हमारा होता है cholinergic system, और जो हमारे न्यूरोट्रांसमीटर होते हैं उसको हम बोलते हैं यहाँ पर cholinergic neurotransmitter. तो अगर हम अपना पहला टॉपिक यहाँ पर अब डिस्कस करते हैं, जैसे ये हमारा क्या है cholinergic neurotransmitter, और फिर हम यहाँ पे पढ़ेंगे biosynthesis and catabolism of acetylcholine, और ये जो रिसेप्टर वाला होगा इसको हम नेक्स्ट वीडियो में Cover करेंगे। तो अगर हम बात करें cholinergic neurotransmitter की, तो हम सिंपल इसको बोल सकते हैं कि those neurotransmitter which release और form from the parasympathetic nerve ending, या बोल सकते हैं पैरासिम्पैथेटिक नर्वस सिस्टम। यानी कि हमारे दो थे, तो पैरासिम्पैथेटिक वाले में जो रिलीज हो रहा है वो हमारा क्या था एसिटाइलकोलिन, और यही हमारा सिस्टम पूरा कहलाता है cholinergic neurotransmitter वाला। अब हम बात थोड़ी सी जान लेते हैं एसिटाइलकोलिन के बारे में, क्योंकि सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट हमारा यही है और यही हमारा मेन काम कर रहा है। तो ये हमारा क्या है, एक मेजर न्यूरोट्रांसमीटर है, और ये हमारा पोस्ट गैंग्लियन साइनेप्स पर मतलब ये प्रेजेंट होता है, वहीं से हमारा मतलब बनता है, रिलीज होता है। और फिर क्या करेगा, ये अपना काम करेगा अपने रिसेप्टर के ऊपर बाइंड करके, ठीक है। तो इसका कुछ डायग्राम हमारा इस तरह का होता है, आपको दिख रहा होगा। इसके बारे में भी हम जो है आगे डिटेल्स में डिस्कस करेंगे, और जो हम इसकी एक और मतलब नेक्स्ट से नेक्स्ट वीडियो होगी उसमें हम इसके बारे में सार भी डिस्कस करेंगे। अब बात करें तो ये हमारे केमिकल सब्सटेंस होता है जो हमारे ब्रेन पर एक्ट करता है, बॉडी पर एक्ट करता है। क्यों करता है? हमारी बॉडी को नॉर्मल कंडीशन में लाने के लिए, यानी कि उसको मेंटेन करने के लिए।
अब हमारा आता है सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट टर्म जिसको हम बोलते हैं biosynthesis, storage and release of ACH। ACH का सिंपल फंडा यहाँ होता है एसिटाइल कोलिन, इसी को थोड़ा सा शॉर्ट में हम यहाँ पर जो है ACH लिखते हैं। अब कई बार क्वेश्चन एग्जाम में बायो हटा देंगे तो कुछ इस तरह आएगा कि synthesis, storage and release of ACH के बारे में बताओ, और ये हो सकता है 10 नंबर में भी आता है, तो आपको सारा कुछ लिखना पड़ेगा। अब इसमें जो मेन फंडा है वो हमारा होता है बायोसिंथेसिस, यानी कि हमारा जो एसिटाइल कोलिन है वो एक्चुअल में बना तो बना कैसे। तो इसके लिए पहले हम थोड़ा सा थ्योरिकल समझ लेते हैं, फिर हम इसको जो आपको डायग्राम की हेल्प से, यानी कि मैंने यहाँ डायग्राम बना रखा है ये वाला, तो इसकी मदद से मैं आपको यहाँ पर अच्छे से समझा दूंगा। तो पहले हम बात करते हैं, तो ये हमारा एक एसिटिक एसिड ईस्टर होता है, तो ये कैसे होता है ये मैं आपको आगे बता दूंगा। उसके बाद बात करें तो सबसे पहले जो हमारा एसिटाइल कोलिन है ये हमारा कहाँ बनता है, कॉलिनर्जिक न्यूरॉन्स जो होते हैं। तो सिंपल सी बात है कि कॉलिनर्जिक से हमारा निकल रहा है तो वहीं पर तो बन रहा होगा, तो भाई हमारा ये सिंपल बनता है कॉलिनर्जिक न्यूरॉन्स। यानी कि अगर हम सिंपल बोलें तो जो हमारे पैरासिम्पैथेटिक वाले नर्वस सिस्टम होते हैं, यानी कि पैरासिम्पैथेटिक नर्वस सिस्टम के जो न्यूरॉन्स हैं उसके अंदर हमारा ये वाला जो एसिटाइल कोलिन है ये हमारा बनता है। अब बात करें दूसरी, तो जो हमारा सबसे पहले ये हमारा जो फॉर्म होता है एसिटाइल कोलिन, इसमें देखो कोलिन वर्ड आ रहा है ना, तो ये हमारा कोलिन से बनता है। अब कोलिन कहाँ बनता है, तो कोलिन हमारा बनता है लीवर के अंदर, और कोलिन लीवर के अंदर किस किस के द्वारा बनेगा, पहला हमारा होगा सेरिन, दूसरा हमारा होगा इथेनॉल अमीन। अभी इसको हम रिएक्शन में भी देखेंगे तो आपको बहुत ज़्यादा ईजी हो जाएगी बायो बायोसिंथेसिस, ठीक है। उसके बाद जैसे ही हमारे ये कोलिन बन जाता है सेरिन और इथेनॉल अमीन के द्वारा, फिर ये हमारा टेकन अप, यानी कि हमारे जो नर्व न्यूरॉन्स हैं तो ये न्यूरॉन के अंदर पहुंच जाता है। इसके लिए बहुत सारे ट्रांसपोर्ट सिस्टम होते हैं, तो कॉलिन ट्रांसपोर्ट सिस्टम होते हैं, या बोल सकते हैं सोडियम ट्रांसपोर्ट सिस्टम भी एक, मतलब बहुत से वो है ट्रांसपोर्ट सिस्टम, उसके द्वारा ये हमारे बॉडी में अंदर पहुंचता है, हमारे न्यूरॉन्स के अंदर, बॉडी में तो होता ही है। अब इसके बाद बात करें, जैसे ही हमारे उसमें पहुंच गया, उसके बाद हमारा जो एसिटाइल कोलिन है ये हमारा कैसे बनेगा, हमारा कॉलिन पहुंच गया तो कॉलिन प्लस हमारे उसमें जो नर्व एंडल्स होते हैं उसमें हमारा प्रेजेंट होता है एसिटाइल को एंजाइम ए। तो इस एसिटाइल को एंजाइम ए और इसके साथ मिलके वो हमारा क्या बनाता है, एसिटाइल कोलिन फॉर्म कर देता है, और ये हमारा फर्दर बन जाता है, और एंजाइम इसमें हमारा लगता है एसिटाइल कोलिन ट्रांसफरेज। अब हम उसको कुछ इस तरह समझते हैं, जैसे मैं आपको यहाँ दिखाता हूँ। सबसे पहले तो लेट करो हमारे लीवर में बात हो रही है, तो लीवर में हमारा ये आया सेरिन, और सेरिन हमारा कुछ इस तरह का डायग्राम होता है, आपको दिख रहा होगा यहाँ पे ओ एच है या C H two C H two N H two और कार्बोक्सिलिक एसिड एन में मिला हुआ ये। अब हम इसकी जो रिएक्शन फर्दर होगी वो हमारी क्या हो जाती है यहाँ डी कार्बोक्सिलेज। अब हमको डी कार्बोक्सिलेज का मतलब पता है, डी से डिलीट हो गया, और कार्बोक्सिलेज का मतलब हो गया सी ओ टू, यानी कि यहाँ पर हमारा सी ओ टू क्या हो जाएगा, माइनस हो जाएगा। तो अगर हम इसमें से ये सी ओ टू यहाँ से निकाल दें तो सी ओ टू निकलने के बाद क्या हो जाएगा, ये एच बचेगा, ये एच यहाँ डायरेक्टली यहाँ अटैच हो जाएगा क्योंकि एक बॉन्ड बचा था। तो हमारा कुछ इस तरह का कंपाउंड बनेगा। देखो C O H C H two C H, यहाँ पे एक और एच आ गया इस वाला तो सी एच टू, और जो नीचे वाला एन एच टू है वो हमारा कुछ शिफ्ट हो गया। तो हमारा कुछ इस तरह का कंपाउंड बना, यानी कि कुछ भी हमारा इसमें बढ़ा घटा नहीं है, जो हमारा सी ओ टू था वो निकल गया और ये वाला हमारा इधर वापस चिपक गया और ये हमारा कुछ इस तरह का था। अब ये जो हमारा बना है इसको हम बोलते हैं इथेनॉल अमीन, ठीक है। देखो इथेनॉल क्या हुआ है, C H two C H two two हो गए तो दो हमारा ईथ हो गया, और यहाँ ओ एच लगा तो ये हमारा इथेनॉल, और एंड में हमारा लगा अमीन ग्रुप, तो इसको हम बोलेंगे पूरा इथेनॉल अमीन।
अब इसकी रिएक्शन हमारी होती है इथेनॉल अमीन मिथाइल ट्रांसफेरेज के साथ। अब यहाँ भी हमारा मिथाइल वर्ड आता है, वहाँ का मतलब क्या है, हमारा यहाँ पे सी एस थ्री का यूज हो रहा है और साथ में हमारा क्या लगा है ट्रांसफेरेज। तो ट्रांसफेरेज का आप अगर सिंपल समझो तो ट्रांसफर से चीज़ें होती हैं, यानी कि यहाँ पर क्या होगा, हमारा जो मिथाइल ग्रुप होंगे वो यहाँ पर क्या हो जाएंगे, ट्रांसफर होकर हमारे अटैच हो जाएंगे कॉलिन वाले ग्रुप पर। तो यहाँ पर हमारा देखो इथेनॉल अमीन ये हमारा था, देखो यहाँ पर हमारा सेम था C O C H two C H two और यहाँ एन था। अब यहाँ पर ट्रांसफर जो हो गया तो ये हमारे जो दो हाइड्रोजन थे ये हमारे यहाँ से हट जाएंगे और यहाँ तीन हमारे सी एच थ्री यानी कि मिथाइल ग्रुप यहाँ पे अटैच हो जाएंगे। और ये वाला जो हमारा फंडा होगा, ये वाला हमारा पूरा कंपाउंड कहलाता है कॉलिन का, यहाँ पे बन गया। अब हमारी यहाँ पर फर्दर रिएक्शन होती है एसिटाइल कोएंजाइम ए, यानी कि ये कॉलिन वाला तो हमने देख ही लिया, ये हमारा लीवर में बन रहा था और ये कॉलिन हमारा लीवर से हमारे नर्व टर्मिनल में आ रहा था। अब हमारे जो नर्व टर्मिनल है यानी कि जो न्यूरॉन्स है उसके अंदर हमारा प्रेजेंट होता है एसिटाइल कोएंजाइम ए। अब क्या करेगा ये कॉलिन इसके साथ जाकर रिएक्शन करेगा। अब इस रिएक्शन करेगा तो क्या हो जाएगा, देखो यहाँ से ये हाइड्रोजन और यहाँ से ये पूरा का पूरा ये वाला जो एसिड जो कोएंजाइम ए है ये ये दोनों चीज़ें हमारी क्या हो जाती हैं, निकल जाती हैं। अब बचा क्या ये वाला, तो ये वाला सी डायरेक्ट क्या हो जाएगा, इस वाले ओ से बाइंड हो जाएगा। तो देखो यही यहाँ हुआ है C S three C double one O और ये वाला जो बॉन्ड था ये डायरेक्टली इस और इसको माइनस करके डायरेक्टली ओ से अटैच हो गया यहाँ पर देखो, और हमारा बाकी का बचा हुआ फिर ये वाला C S two C S two N और ये हमारा टोटल सेम है। और जो हमारा ये वाला निकल गया था वो देखो वो हमारा ये रहा, इसको हम बोलते हैं कोएंजाइम ए। अब जो हमारा ये फंडा बना है इसी को हम बोलते हैं यहाँ पर एसिटाइल कोलिन। तो इतनी सिंपल तरीके से हमारी ये पूरी की पूरी बायोसिंथेसिस होती है, मैंने आपको एक सिंपल टर्म पर बता दिया। अब मैं इसकी बात करता हूँ हमारे जो आगे की टर्म्स है वो, तो इसको पहले हम डायग्राम डायग्राम के बेस पे देखते हैं। तो पहला हमारा क्या हुआ लीवर में, तो लीवर में हमारा क्या हो रहा था, सेरिन प्लस इथेनॉल अमीन, ये दोनों हमारे मिलके मतलब सेरिन से इथेनॉल अमीन बना, उससे हमारा बन गया कॉलिन। अब ये कॉलिन क्या करेगा, हमारे लीवर से होते हुए हमारे ट्रांसपोर्ट मैकेनिज्म जो हमारे सिस्टम होते हैं इसके द्वारा हमारे ये न्यूरॉन्स यानी कि जो कोलिनर्जिक न्यूरॉन्स है इसके अंदर हमारा ये पहुंच जाएगा। अब क्या होगा, अब यहाँ पर हमारा पहले से प्रेजेंट क्या होता है एसिटाइल कोएंजाइम ए, तो अब ये इसके साथ बाइंड करेगा, वो मैंने दिखा दिया कैसे, और हमारा फॉर्म हो जाएगा एसिटाइल कोलिन। और यही हमारी थी बायोसिंथेसिस, सिंपल बात है। अब हमारे जो नेक्स्ट टर्म हमारा यहाँ पे क्या आता है, ये हमने यहाँ पे पढ़ लिया किस तरह होगी, आपको एक एक एंजाइम भी यहाँ पर मैंने लिख के दे दिया है। तो ये सारे नोट्स आपको जो है वेबसाइट पे हम अपलोड कर देंगे, वहां से जाके आप इजीली इसको जो है डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है। बाकी डिस्क्रिप्शन आप एक बार विजिट कर लेना, वहां पे आपको बहुत कुछ मिलने वाला है। अब हम बात करते हैं स्टोरेज के, क्योंकि अब ये हमारा बन गया, यानी कि जो हमारा एसी है यानी कि एसिटाइल कोलिन हमारा बन गया। तो हमको एक चीज़ हमने पहले भी जानी थी कि जितने भी हमारे न्यूरोट्रांसमीटर होते हैं वो हमारे किसी वेसिकल के अंदर होते हैं। क्यों होते हैं, जिससे उससे सेफ्टी मिलती रहे, बाहर बहुत सारे एंजाइम घूमते फिरते रहते हैं तो वो इसको हाइड्रोलाइज ना करते हैं, इसको अफेक्ट ना पहुंचा दे, तो इसके लिए वो वेसिकल के अंदर प्रेजेंट होता है। तो वही यहाँ पर सिंपल बताया कि जो हमारा एसीएच फॉर्म हो जाता है वो हमारा क्या हो जाता है, स्टोर हो जाता है हमारे स्टोरेज वेसिकल्स में। और जो हमारे कौन से एंजाइम इसमें लगता है, जो हमारा वेसिकुलर एसीएच ट्रांसपोर्टर, यानी कि ये क्या करेगा, हमारा जो एसीएच फॉर्म हुआ है उसको वेसिकल के अंदर डाल देगा और वहां पर सेव हो जाएगा। अब थोड़ी सी जनरल बात जान ले तो हमारा जो ईच वेसिकल यानी कि जो एक वेसिकल है वो हमारा लगभग एक हज़ार से लेके पचास हज़ार तक के जो एसीएच के मॉलिक्यूल्स हैं इसको रखता है। यानी कि आप यहाँ पर देखो ये हमारे वेसिकल्स हैं, तो इस एक वेसिकल के अंदर हमारे लगभग जो है एक हज़ार से पचास हज़ार तक जो हमारे न्यूरोट्रांसमीटर है यानी कि जो हमारे यहाँ पर एसिटाइल कोलिन है वो यहाँ पर बन सकते हैं। यानी कि समझ रहे हो बहुत साइज इनका जो है छोटा होता है, ठीक है। अब उसके बाद बात करें जो हमारे ये वेसिकल्स के अंदर ये आ गए तो ये हमारे प्रोटेक्ट कर रहे हैं हाइड्रोलिसिस से। अब हाइड्रोलिसिस अगर हो जाए, लेट करो, हाइड्रोलिसिस का मतलब क्या होता है, ब्रेक डाउन करना, यानी कि वो क्या करेगा हमारे एसिटाइल कोलिन को ब्रेक डाउन कर देगा, और अगर ये हमारा एसिटाइल कोलिन खत्म हो गया तो ये अपना असर नहीं दिखा पाएगा, इसलिए इसको प्रोटेक्ट करना भी जरूरी होता है। तो ये हमारा वेसिकल के अंदर आ जाता है। अब यहाँ स्टोरेज में यही दिखाया, देखो यहाँ स्टोर हो गया ये हमारा जो ट्रांसपोर्ट था कौन सा था यहाँ पर, ये वेसिकुलर यानी कि बी और ए सी यानी कि एसिटाइल कोलिन और ट्रांसपोर्टर, यानी कि यहाँ पर जो हमारा किसकी मदद से हो गया, बे ई सी एच टी की मदद से हमारा स्टोर हो जाएगा वेसिकल्स के अंदर। ये आपको दिख रहे होंगे, मैंने कुछ इस तरह दिखाया है, देखो स्टार और ये सर्किल, ये हमारा स्टार हो गया कॉलिन, सर्किल हो गया हमारा एसिटाइल कोलिन, दोनों मिलके हमारा देखो स्टार कॉलिन, दोनों मिलके बन गया एसिटाइल कोलिन। अब ये भी हमारा एक ब्लैक वाले कलर के अंदर आ गया, तो ब्लैक वाला हमारा हो गया वेसिकल, और उसके अंदर हमारे ये क्या है न्यूरोट्रांसमीटर, जिसको हम यहाँ बोले एसिटाइल कोलिन। तो कुछ इस तरह ये हमारा पूरा का पूरा फॉर्म हो गया। अब क्या होगा, हमारे जो देखो स्टोर भी हो गया। अब हमारी बारी आती है कि अब इसका रिलीज होगा, क्योंकि भाई तभी तो जाके ये हमारे न्यूरोट्रांसमीटर पर असर करेगा और तभी तो हमारी बॉडी में रिस्पॉन्स मिलेगा। तो अब बारी आती है इनकी रिलीज होने की। तो रिलीज में क्या होता है कि जैसे ही हमारे ये मतलब फॉर्म हो गया, अब इसको कुछ इस तरह कहानी समझो, मैंने थोड़ा इस तरह लिख दिया है, तो इसको कहानी कुछ ऐसे समझो कि सबसे पहले हमारी बॉडी में होता है स्टिमुलेशन। अब स्टिमुलेशन क्या चीज़ है, अब जैसे मान लो हमारी बॉडी कोई चाहिए, मतलब हमारा काम कब करता है पैरासिम्पैथेटिक वाला, जब हमारी बॉडी में कोई मतलब अब नॉर्मल कंडीशन आने के बाद हमारी बॉडी में कोई नॉर्मल कंडीशन आती है या हमारी बॉडी में कोई जरूरत होगी तभी तो ये काम करेगा। तो वो स्टिमुलेशन हमारा तभी है कि अब हमारी बॉडी को जरूरत है भाई पैरासिम्पैथेटिक की, यानी कि अब हमारी बॉडी को जो है एसिटाइल कोलिन की जरूरत है कि जाओ बेटा अब तुम काम करो। तो यहाँ पर ये फॉर्म है हमारा वेसिकल में स्टोर है। अब क्या होगा, अब जैसे ही हमारी बॉडी में स्टिमुलेशन आएगा, हमारी बॉडी में जो नर्व मेम्ब्रेन है, यानी कि ये वाली जो मेम्ब्रेन है, ये वाली नर्व की मेम्ब्रेन है, ये हमारी क्या हो जाएगी, एक्टिवेट हो जाएगी। और इसके एक्टिवेट होने के बाद से क्या हो जाएगा कि यहाँ से हमारी बॉडी में इस जगह से और इस जगह से हमारी बॉडी में क्या प्रेजेंट घुसने लगेंगे, सी ए पॉजिटिव, यानी कि हमारे जो नर्व टर्मिनल है इसके अंदर हमारे सी ए पॉजिटिव आयन जो है एंटर करने लगेंगे। अब ये एंटर किसकी मदद से करते हैं, वोल्टेज गेटेड चैनल की मदद से, ठीक है। तो आप इतना समझो, जैसे ही हमारा एक्टिवेट होगा नर्व मेम्ब्रेन ये वाली थोड़ी सी क्लोज हो जाती है, तो इसके अंदर हमारे ये सी ए टू पॉजिटिव हमारे यहाँ पर एंटर हो जाते हैं। अब इनके एंटर होने की वजह से क्या होता है, हमारी बॉडी में मतलब ये ऑलवेज होते हैं, जो प्रोटीन काइनेज हमारे कुछ एंजाइम होते हैं ये ऑलरेडी प्रेजेंट होते हैं, तो ये क्या हो जाते हैं, एक्टिवेट हो जाते हैं इस कैल्शियम की वजह से। और जैसे ये हमारे एक्टिवेट हो जाते हैं तो ये क्या कर देंगे, इस मेम्ब्रेन को थोड़ा सा मतलब कमजोर कर देंगे, या आप बोल सकते हैं रप्चर, यानी कि इसको थोड़ा सा तोड़ मरोड़ देंगे। और इसकी वजह से क्या हो जाएगा, हमारे ये जो न्यूरॉन्स हैं, जो हमारे जो वेसिकल बने थे, ये क्या हो जाएंगे, इसके अंदर यहाँ से इसको क्रॉस करके हमारे जो साइनेप्टिक क्लेफ्ट है, ये वाला जो पूरा एरिया है, इसको बोलते हैं हम साइनेप्टिक क्लेफ्ट। तो इस साइनेप्टिक क्लेफ्ट के अंदर हमारे ये वाले जो न्यूरॉन्स हैं ये इसके अंदर आ जाएंगे, ठीक है। तो यही हमारे यहाँ हुआ है, वेसिकल हमारी फ्यूज हो जाती है प्री साइनेप्टिक मेम्ब्रेन के साथ, यानी कि ये जो प्री है इसकी जो मेम्ब्रेन है ये वाली, इसके साथ ये फ्यूज होके क्या हो जाएगी, हमारी वापस इस साइनेप्टिक क्लेफ्ट में आ जाएंगे। तो जितने भी हमारे वेसिकल है यहाँ पर आ गए। अब क्या होगा इनके आने के बाद, अब इनके आने के बाद क्या हो जाएगा, हमारे वेसिकल डिस्चार्ज कर देंगे their content, यानी कि अब ये वेसिकल देखो यहाँ पर आ गए। अब इनका काम क्या है कि इसके अंदर जो भी हमारा प्रेजेंट है मटेरियल एसिटाइलकोलिन, ये इसको क्या कर देंगे, रिलीज कर देंगे। और जैसे ही हमारे एसिटाइलकोलिन यहाँ रिलीज हो जाएंगे, ये क्या करेंगे, अपने इस वाले जो न्यूरोट्रांसमीटर जो हमारे रिसेप्टर है इस पे जाके यहाँ असर करेंगे और then क्या करेंगे, इसको ये एक्टिवेट करेंगे। और इसको एक्टिवेट करने के बाद क्या करेंगे, ये अपना जो है रिस्पॉन्स शो करेंगे। तो देखा बहुत ज़्यादा सिंपल है, बस आपको एक एक चीज़ को कनेक्ट करना आना चाहिए, कहाँ से कैसे होते हुए ये चीज़ आ रही है और कैसे ये काम करेगी, ठीक है। तो यहाँ पर ये सिंपल इतना फंडा था कि यहाँ से देखो सबसे पहले ये हमारा यहाँ पे बना कॉलिन, लीवर में कॉलिन हमारा बॉडी यहाँ अंदर आ गया नर्व टर्मिनल में, यहाँ पर फिर ये एसिटाइल कोएंजाइम ए से मिला और हमारा एसिटाइल कॉलिन फॉर्म हो गया। अब एसिटाइल कॉलिन हमारा क्या करेगा, ये हमारा वस्कुलर ट्रांसपोर्टर के जरिए स्टोर हो जाएगा हमारा वेसिकल्स के अंदर, और वेसिकल के अंदर स्टोर हो जाएगा। उसके बाद हमारी बॉडी में जैसे ही कोई स्टिमुलस होता है, यहाँ तक नॉर्मल है, फिर जैसे ही कोई स्टिमुलस यानी कि हमारी बॉडी को जैसे ही जरूरत पड़ेगी हमारे में जो आयन चैनल है यहाँ पर मतलब एक्टिवेट हो जाएगा, वोल्टेज गेटेड आयन चैनल, और हमारी यहाँ पे जो अंदर है वो कैल्शियम हमारा इसके अंदर पहुंच जाएगा। अब कैल्शियम के अंदर आने से क्या हो जाएगा, ये हमारी जो न्यूरो, ये वाली जो नर्व टर्मिनल, ये हमारी जो मेम्ब्रेन है ये वाली क्या हो जाएगी, थोड़ी सी रप्चर हो जाएगी, टूटने लगेगी, और इसकी वजह से जो यहाँ पर अटैच है किनारे वाले जो साइड के होते हैं ये हमारे यहाँ से इसको क्रॉस कर जाएंगे इजीली और हमारे साइनेप्टिक क्लेफ्ट में पहुंच जाएंगे। अब यहाँ पहुंचना जरूरी भी है क्योंकि यहाँ पहुंचेंगे तभी तो इस रिसेप्टर के ऊपर ये बाइंड करेंगे। अब यहाँ पहुंचने के बाद क्या होगा कि अब ये जो अंदर है वेसिकल के अंदर, ये हमारे एसिटाइलकोलिन हमारे रिलीज हो जाएंगे और ये फर्दर हमारे फिर क्या करेंगे, हमारे रिसेप्टर के ऊपर जाके बाइंड करेंगे। अब रिसेप्टर क्या करेगा, एक्टिवेट हो जाएगा और रिसेप्टर फिर अपना जो कोई भी रिस्पॉन्स होगा इस ड्रग का, एसिटाइलकोलिन का, वो अपना रिस्पॉन्स यहाँ पर शो करेगा। तो इस तरह हमारा सिंपल ये पूरा का पूरा फंडा चलता है। यहाँ रिसीव वाला और यहाँ पर देखो ये हमारे रिसेप्टर कौन से होते हैं, इसमें एन एन एम होते हैं, जिसको हम नेक्स्ट वीडियो में Cover करेंगे कि हमारे कोलिनर्जिक रिसेप्टर कौन कौन से होते हैं। उसके बाद ये अपना असर करते हैं। अब हमारी एक और कंडीशन आती है इसके बाद की लास्ट, वो हमारी होती है Catabolism of acetylcholine. अब हम एक चीज जानते हैं कि जब भी कोई भी चीज हमारी बॉडी में आती है तो वो अपना काम दिखाएगी, उसके बाद उसका हमारी बॉडी में रुकना भी बहुत ज्यादा जरूरी होता है। वरना आप मान लो एसिटाइलकोलिन है, ये हमारा नॉर्मल करता है, कम कर रहा है किसी चीज को, हमारी बॉडी में अगर ये रुकना ही बंद नहीं हुआ, आना बंद नहीं हुआ, बनना बंद नहीं हुआ, कनेक्ट होना बंद नहीं हुआ, तो हमारी बॉडी में ये नॉर्मली करता रहेगा नॉर्मल। तो मान लो अगर ये हमारे हार्ट रेट को थोड़ा सा कम कर रहा है जो हमारी बढ़ गई थी सिंपैथेटिक में, तो अगर हम इसको रोकेंगे नहीं टाइम पर तो हमारी बॉडी का हार्ट रेट बहुत ज़्यादा स्लो हो जाएगा, तो हमारा हार्ट ब्लड भी पंप नहीं हो पाएगा, तो ये और ज़्यादा डेंजरस कंडीशन हो जाएगी। तो इसका काम मतलब टाइम पे इसका रुकना भी जरूरी होता है। तो अब क्या करेंगे, इसके जो असर है, इफेक्ट है, इसको टर्मिनेट करना भी बहुत जरूरी होता है इसके यूज के बाद। तो उस टर्मिनेशन का काम हमारा क्या करता है, कैटाबॉलिज्म के अंदर आता है, ठीक है। अब क्या यहाँ पे थोड़ा सा अगर हम इसको स्टडी करें तो हमारा क्या होता है यहाँ पर कि after the release and action of acetylcholine, यानी कि हमारा अब यहाँ पर रिलीज हो गया, एक्शन भी दे दिया, अब इसके फंक्शन और इफेक्ट को हम क्या करते हैं, टर्मिनेट करते हैं। अब टर्मिनेट हम टर्मिनेट का जो काम होगा वो किसके द्वारा होता है, हमारा मेन होता है हाइड्रोलिसिस, यानी कि हम इसको डायरेक्टली भी बोल सकते हैं कि हम क्या करा देंगे, अब इसकी हाइड्रोलिसिस करा देंगे।
अब हाइड्रोलिसिस जो कराते हैं वो हमारा एंजाइम कौन सा होता है, कोलिन स्टेरेजेस। तो जो कोलिन स्टेरेजेस ये क्या करता है कि जो हमारे एसिटाइल कोलिन है इसको फर्दर दो पार्ट्स में डिवाइड कर देता है। पहला हमारे यहाँ होता है कोलिन और दूसरा हमारा होता है यहाँ पर एसिटिक एसिड, और इन दोनों में डिवाइड कर देगा। और ये दोनों हमारे क्या होते हैं, इनएक्टिव फॉर्म में होते हैं। तो इनएक्टिव फॉर्म में होने की वजह से क्या है कि अब ये अपना कोई भी असर हमारे यहाँ पर नहीं दिखा पाते हैं और हमारा जो एसिटाइल कोलिन है इसका जो है इफेक्ट जो है रुक जाता है। तो ये काफ़ी ज़्यादा जरूरी होता है। और जो हमारा जो कोलिन स्टरेज है इसको हम एक और नाम से जानते हैं, इसको हम बोलते हैं एसिटाइल कोलिन स्टरेज, ठीक है। और ये हमारा हाइड्रोलिसिस करा देता है जिससे हमारे इनएक्टिव मेटाबोलाइट्स बन जाते हैं कोलिन और एसिटिक एसिड, और हमारी बॉडी में जो इसका असर चल रहा होता है ये हमारा असर रुक जाता है। तो ये भी काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है क्योंकि असर के बाद हमारी बॉडी में उसका असर रुकना भी जरूरी होता है। और एक इसका थोड़ा सिंपल ये है कि release of A S H is inhibited by botulinum toxin, यानी कि ये एक टर्म है कि हमारी बॉडी में रिलीज हो रहा था यहाँ से ये वाला एसिटाइल कोलिन, इसके जो रिलीज को रोकता है वो हमारा होता है यहाँ पर बोटुलिनम टॉक्सिन, ठीक है। तो ये हमारा कुछ इस तरह से सिंपल काम करता है। आई होप आप लोग समझ गए होंगे सारा कुछ। अगर आपको फिर भी डाउट्स होता है तो आप कमेंट करके हमें पूछ सकते हैं। बाकी कोई भी आपकी चीज़ हो कमेंट करके हमें बताइए। बाकी इसको दोस्तों के साथ शेयर कीजिए जिससे वो भी इसका प्रॉफिट फ्री में उठा सके। बाकी बस आज की वीडियो में इतना ही। नोट्स वगैरह आपको वेबसाइट पर मिल जाएंगे, डिस्क्रिप्शन में एक बार विजिट कर लेना। बाकी मिलते हैं आपसे बहुत जल्द नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you, take care and आप सभी लोग अपना ख्याल रखिएगा। Bye bye.